नमस्कार दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे FOUR STROKE PETROL ENGINE के बारे में। ऑटोमोबाइल में FOUR STROKE PETROL ENGINE कैसे वर्क करता है, इसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं और इसके कौन-कौन से हमारे thermodynamic cycle होते हैं जिसके थ्रू ये हमारे इंजन को पावर प्रोवाइड करता है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं FOUR STROKE PETROL ENGINE की। FOUR STROKE PETROL ENGINE को ऑटो साइकिल इंजन भी कहा जाता है। इसको ऑटो साइकिल इंजन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी खोज एक जर्मन साइंटिस्ट निकोलस ओटो ने अठारह सौ छिहत्तर, 1876 ईस्वी में की थी। उसी के नाम पर इसको फोर स्ट्रोक ऑटो साइकिल भी कहा जाता है। देखेंगे इसमें हम स्पार्क प्लग का यूज़ करते हैं PetrolEngine में, इसलिए यहाँ पर इसको spark ignition engine भी कहा जाता है। FOUR STROKE PETROL ENGINE में जो हमारे हीट एडिट होती है तो वो भी हमारे कांस्टेंट वॉल्यूम पे होती है, इसलिए FOUR STROKE PETROL ENGINE को कांस्टेंट वॉल्यूम साइकिल भी कहा जाता है। अब हम बात करते हैं इसके thermodynamic cycle की। तो देखिए दोस्तों, इसके चार मेन thermodynamic cycle होते हैं। पहला होता है SuctionStroke, जिसको Intake Stroke भी कहा जाता है। दूसरा होता है CompressionStroke, तीसरा होता है PowerStroke या फिर इसको Working Stroke भी कहा जाता है, और लास्ट होता है ExhaustStroke. हर एक स्ट्रोक 180 डिग्री कंप्लीट करता है अपने रेडियस का। तो हमारे टोटल चार स्ट्रोक में ये सारे के सारे 70 20 डिग्री को कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर जानने वाली बात यहाँ यह है कि 720 डिग्री कंप्लीट करने पर हमारा जो क्रैंकशाफ्ट होते हैं उसके दो कंप्लीट रेवोल्यूशन होते हैं, यानी ये क्रैंकशाफ्ट दो कंप्लीट रेवोल्यूशन करता है इन 720 डिग्री में, और इस 720 डिग्री में हमें केवल एक PowerStroke मिलता है जो हमारे इंजन को पावर प्रोवाइड करता है। तो ये थे इसके डिफरेंट काइंड के thermodynamic cycle. चलिए हम इसके थोड़े से पार्ट्स को डिस्कस करते हैं। देखिए ये हमारा एक पूरा इंजन ब्लॉक है। सबसे ऊपर हमारा यहाँ पर ये सिलेंडर हेड है, इसके नीचे ये हमारा पिस्टन है। पिस्टन हमारा यहाँ कनेक्टिंग रोड से कनेक्ट होता है। ये कनेक्टिंग रोड है, यह कनेक्टिंग रोड फर्दर यहाँ पे क्रैंकशाफ्ट से कनेक्ट होती है। ये हमारी क्रैंकशाफ्ट है। यह पिस्टन कनेक्टिंग रोड से गजन पिन से कनेक्ट होता है और कनेक्टिंग रोड हमारी क्रैंकशाफ्ट से क्रैंक पिन से कनेक्ट होती है। अब आप यहाँ देखेंगे ये हमारा नीचे का जो पोर्शन है इसको क्रैंक केस कहते हैं। ये हमारे सिलेंडर इंजन का सबसे बॉटम मोस्ट पार्ट होता है। इसके अंदर हमारा लुब्रिकेशन ऑयल फिल होता है। यहाँ पे आप क्रैंक केस में देखेंगे, यहाँ पे ये जो शेप है ये क्या करती है दोस्तों, ये शेप जो होती है, यहाँ पे जो हमारा लुब्रिकेशन ऑयल फिल होता है इसको स्प्लैश करती है। स्प्लैश करने के कारण ये lubrication oil connecting rod, piston और हमारी सिलेंडर वॉल से टकराता है और इस तरह से हमारे इंजन को लुब्रिकेशन ऑयल मिलता है। साथ के साथ यह हमारे क्रैंकशाफ्ट का बॉटम मोर पोर्शन, इसमें बैलेंसिंग का भी काम करता है। देखिए इसमें दो वॉल्व होते हैं, एक इनलेट वॉल्व होता है, एक एग्जॉस्ट वाल्व होता है। इसमें हमें स्पार्क प्लग की नीड होती है कंप्रेस को इग्निशन प्रोवाइड करने के लिए। ये हमारे इसके मेन पार्ट्स हैं। चलिए बात करते हैं अब FOUR STROKE PETROL ENGINE के वर्किंग की। सबसे पहले हम बात करेंगे SuctionStroke की। SuctionStroke को Intake Stroke भी कहा जाता है। SuctionStroke में क्या होता है, सबसे पहले हम वॉल्व पोजीशन को डिस्कस करते हैं। सक्शन वॉल्व में हमारा इनलेट वॉल्व जो होता है वो ओपन पोजीशन में होता है और हमारा एग्जॉस्ट वॉल्व जिसको क्लोज्ड पोजीशन में रखते हैं, ये हमारा क्लोज्ड पोजीशन में होता है। स्टार्टिंग में जब हमारा इंजन रुका हुआ होता है, बंद होता है, तब हम इसको किसी भी इलेक्ट्रिक मोटर की सहायता से या फ्लाईव्हील की सहायता से पावर प्रोवाइड करते हैं। जैसा कि आप अपने बाइक में देखेंगे, आप सेल्फ स्टार्ट करते हैं तो जब सेल्फ दबाते हैं तो ये हमारे इलेक्ट्रिक मोटर से कनेक्ट होने के कारण इसको रिवोल्यूशन प्रोवाइड करती है और ये रोटेट होना स्टार्ट हो जाता है और हमारा साइकिल स्टार्ट हो जाता है। तो सबसे पहले हमारे वॉल्व में इनलेट वाल्व ओपन है और एग्जॉस्ट वाल्व क्लोज्ड है। अब हम बात करते हैं इस पिस्टन की। देखिए ये हमारा पिस्टन क्या करता है, ये हमारा टॉप डेड सेंटर है और ये हमारा बॉटम डेड सेंटर है। तो हमारा पिस्टन टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर की तरफ मूव करता है। ये टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर की तरफ मूव करता है। इस मूवमेंट में क्या होता है, इस मूवमेंट में देखिए ये पिस्टन जब डाउनवर्ड मूव करता है तो यहाँ पे हमारा जो इंजन है, कंबशन चैम्बर है, उसके अंदर वैक्यूम क्रिएट होती है। ये वैक्यूम क्या करती है, ये वैक्यूम एक तरह से नेगेटिव प्रेशर डेवलप करती है इस कंबशन चैम्बर में, और बाहर हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर है जो कि हाई है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हमारा प्रेशर डिफरेंस हो रहा है। इसी प्रेशर डिफरेंस के कारण हमारा कार्बोरेटर वर्क करता है। तो कार्बोरेटर के अंदर हमारी फ्रेश एयर फिल्टर के थ्रू मिलती है और यहाँ पे फ्यूल मिलकर हमारे कंबशन चैम्बर में इन करता है। और यह हमारा फ्यूल यानी एयर फ्यूल का जो रेशियो है ये हमारे इस कंबशन चैम्बर को फिल करता है। कब तक करता है? जब तक कि यह पिस्टन हमारा बॉटम डेड सेंटर पे नहीं पहुंच जाता। तो जैसे ही हमारा ये पिस्टन बॉटम डेड सेंटर पे पहुंचता है, यानी इस पोजीशन पे ऑलमोस्ट, तो हमारा इनलेट वाल्व क्लोज्ड हो जाता है और एग्जॉस्ट वाल्व ऑलरेडी क्लोज्ड है। ये था हमारा SuctionStroke, यानी कि हमारा मेनली इसमें क्या हो रहा है, इसमें हमारा सक्शन हो रहा है। सक्शन मतलब एयर फ्यूल चार्ज इन हो रहा है, इसको कहते हैं SuctionStroke. चलिए अब हम सेकंड thermodynamic cycle की बात करते हैं, जिसे कहते हैं हम CompressionStroke. सबसे पहले हम वॉल्व पोजीशन की बात करते हैं। इसमें हमारे दोनों वॉल्व यानी इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व दोनों के दोनों क्लोज्ड पोजीशन में होते हैं। क्लोज्ड पोजीशन। अब देखिए क्या होता है। अब हम बात करेंगे पिस्टन की। इसमें पिस्टन हमारा बॉटम डेड सेंटर पे है, ये बॉटम डेड सेंटर है। यहाँ से हमारा पिस्टन अपवर्ड डायरेक्शन यानी टॉप डेड सेंटर की तरफ मूव करता है। ये हमारा टॉप डेड सेंटर है, यानी हमारा पिस्टन अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है। तो बॉटम डेड सेंटर से पिस्टन हमारा टॉप डेड सेंटर की तरफ मूव करता है। इस मूवमेंट से क्या होता है दोस्तों, देखिए इसके अंदर हमारा पूरा का पूरा चार्ज फिल है और ये जब हमारा पिस्टन अपवर्ड स्ट्रोक करता है तो इस चार्ज को कंप्रेस करता है। और ये जो कंप्रेशन होता है ये किसके बेस पे होता है दोस्तों, ये हमारा कंप्रेशन रेशियो के बेस पे होता है, जो कि मैंने लास्ट लेक्चर में बहुत अच्छे से डिस्कस किया था। जितना ज़्यादा हमारा कंप्रेशन रेशियो होगा उतना ही अच्छा इंजन वर्क करता है। तो जितना हमारा अच्छा कंप्रेशन रेशियो होता है उतना ही हमें ज़्यादा पावर प्रोड्यूस होने के चांस मिलते हैं। तो जैसे ही ये सिलेंडर हमारा टॉप डेड सेंटर पे पहुंचता है तब क्या होता है, ये जो ये जो हमारा टॉप डेड सेंटर है, ये वाला, ये पोर्शन जो है और इसके सिलेंडर हेड के बीच में ये चार्ज इतना कंप्रेस हो जाता है। और जैसे ही ये टॉप डेड सेंटर पे पहुंचता है तो यहाँ पे इसका जो टेम्परेचर होता है इस चार्ज का, वो ऑलमोस्ट 250 डिग्री सेंटीग्रेड से 350 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में रहता है। और इसके अंदर जो प्रेशर है फ्यूल का वो ऑलमोस्ट 6 से 12 किलोग्राम फोर्स पर सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाता है। At the end of the top dead centre, जब हमारा पिस्टन टॉप डेड सेंटर पे पहुंचता है तब हमारा यहाँ से स्पार्क प्लग से स्पार्क प्रोड्यूस होता है। ये था हमारा CompressionStroke के बारे में। अब बात करते हैं हम PowerStroke की, कि PowerStroke जिसको Working stroke भी कहा जाता है वो क्या होता है। PowerStroke में हमारे दोनों वॉल्व, इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व, दोनों के दोनों हमारे क्लोज्ड पोजीशन में होते हैं, यानी यहाँ पे भी ये दोनों बंद है। और हाँ, यहाँ पे पिस्टन की बात करें तो हमारा यहाँ पे पिस्टन टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर की तरफ मूव करता है, यानी हमारा टॉप डेड सेंटर से टू बॉटम डेड सेंटर की तरफ मूव करता है। देखिए इसे क्या होता है, जैसे ये हमारा स्पार्क प्रोड्यूस होता है तो यहाँ पे जो देखेंगे जो चार्ज है कैसा है, बहुत ही बहुत ही ज़्यादा हाई कंप्रेस्ड है। कितना, जिसका टेम्परेचर ऑलमोस्ट 250 डिग्री से 350 डिग्री सेंटीग्रेड, प्रेशर 6 से 12 किलोग्राम फोर्स पर सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो यहाँ पे जैसे ही स्पार्क प्रोड्यूस होता है इसके अंदर ब्लास्ट होता है। इस एयर फ्यूल के मिक्सचर के अंदर जब ब्लास्ट होता है तो क्या होता है, ये पिस्टन को बहुत ही हाई थ्रस्ट के साथ, बहुत ही हाई मोमेंटम के साथ, बहुत ही हाई वेलोसिटी के साथ डाउनवर्ड मोशन देता है। क्यों देता है? क्योंकि जैसे यहाँ पे ब्लास्ट होता है, यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो ऑलमोस्ट 1800 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 2500 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है और इस पर पिस्टन पे लगने वाला फोर्स प्रेशर वो ऑलमोस्ट इसके 4 गुना 30 से 40 किलोग्राम फोर्स पर सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाता है। आप देखेंगे ये इसका ऑलमोस्ट 4 से 5 गुना है। तो जैसे ये इतना हाई फोर्स क्या करता है, इस पिस्टन को डाउनवर्ड मोशन करता है। ये जो डाउनवर्ड मोशन करता है तो यहाँ पे हमें पावर प्रोड्यूस होती है और इसी पावर प्रोड्यूस होने के कारण हमारा ऑटोमोबाइल वर्क करता है। ये पावर हमारी कुछ पोर्शन में फ्लाईव्हील को चली जाती है, बाकी हमारे इंजन के वर्किंग में यूटिलाइज हो जाती है। इसको हम PowerStroke कहते हैं क्योंकि हमारे इसमें पावर प्रोड्यूस होती है, यहाँ हमारा मेन वर्किंग होती है, इसलिए इसे WORKING STROKE भी कहते हैं। तो ये था दोस्तों PowerStroke के बारे में। चलिए अब लास्ट हम डिस्कस करते हैं ExhaustStroke को कि ExhaustStroke क्या होता है। देखिए अभी इस ExhaustStroke में हमारे वॉल्व की पोजीशन, इनलेट वाल्व हमारा क्लोज्ड पोजीशन में होता है और जो आउटलेट वाल्व है जिसको एग्जॉस्ट वाल्व भी कहते हैं वो हमारा ओपन हो जाता है। जब यहाँ पे आप देखेंगे जब हमारा पिस्टन नीचे से ऊपर की तरफ मूव करता है, यानी हमारे यहाँ पे पिस्टन की पोजीशन कैसी है, अपवर्ड डायरेक्शन में, ये अप मूव करता है, यानी बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर की तरफ मूव करता है। यहाँ पे ये जो गैस है, ये जो प्रेशर, हाई प्रेशर गैसेस है, एक तो ये खुद अपने प्रेशर के कारण आधी से ज़्यादा तो खुद बाहर निकल जाती है जैसे एग्जॉस्ट वाल्व ओपन होता है। बाकी बची हुई रिमेनिंग गैसेस को जब हमारा पिस्टन अपवर्ड मोशन करता है तब इसे निकाल देता है और टू सराउंडिंग दे देता है। इसमें देखिए जब हमारा piston maximum top dead centre में पहुंच जाता है, ये टॉप डेड सेंटर है, तब यहाँ पे ये जो स्पेस है सिलेंडर हेड और टॉप डेड सेंटर के बीच में, इसे क्लियरेंस वॉल्यूम कहा जाता है। तो यहाँ पे हमारी वॉल्यूम रह जाती है एग्जॉस्ट गैस की, जो बाहर नहीं निकल पाती। मगर ये क्या होती है वॉल्यूम, ये बर्न्ड गैसेस हमारे अगेन इनकमिंग चार्ज के साथ मिल जाती है। इस तरह से thermodynamic cycle कंटिन्यूसली फ्लो होता है और वर्क करता है। ये था दोस्तों FOUR STROKE PETROL ENGINE के बारे में। Thank You for watching.